Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. There is 15 liter of soup in a pot. Surbhi serves 400 ml in each bowl. If she fills 28 bowls, how much soup in, in the pot? यहाँ पे देखिए आपको कहा गया है 15 लीटर सूप है आपके किसी पोट के अंदर, तब सुरभि ने वहाँ पे जो आपका सर्व किया four double zero M L, मतलब यहाँ पे एक बाउल के अंदर आपका कितना सूप है four double zero M L आता है, मतलब कैपेसिटी यहाँ पे एक बाउल की कितनी है four double zero M L है। तब उसने यहाँ पे कितने फिल किए, 28 बाउल्स फिल किए, बाउल्स मीन्स होता है आपका कटोरा। तब यहाँ पे देखिए आपको लेफ्ट सूप बताना है कि कितना सूप वहाँ पे बचा है। तो देखिए यहाँ पे सूप इन पोट ये आपका यहाँ पे कितना है 15 लीटर है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, 1 लीटर के अंदर आपका 1000 एम एल होता है। तब यहाँ पे कितना हो जाएगा ये, यदि हम इसको एम एल में चेंज करना चाहें तो one five triple zero M L आपका ये हो जाएगा। एंड यहाँ पे देखिए आपको गिवन है कैपेसिटी, कैपेसिटी ऑफ बाउल ये आपकी कितनी है यहाँ पे four double zero M L आपको गिवन है। तो देखिए यहाँ पे capacity of, capacity of 28 bowl, क्योंकि उसने यहाँ पे क्या किया है 28 बाउल्स निकाले हैं, मतलब भरे हैं वहाँ पे, तो ये आपका आ जाएगा 28 इंटू फोर डबल ज़ीरो, जो कि आपका इक्वल हो जाएगा इलेवन टू डबल ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। ये आपका कितने में आएगा, एम एल के अंदर आएगा। अब देखिए यहाँ पे निकालना क्या है, आपको लेफ्ट सूप निकालना है। तो यहाँ पे आपका left soup in a pot is equal to total soup था आपका फिफ्टीन ट्रिपल ज़ीरो माइनस यहाँ पे कैपेसिटी आपने निकाली है 28 बाउल्स की, वो आपकी कितनी आई, इसको हम यहाँ पे माइनस करा देंगे, जितना निकाला गया सूप है आपका वो इलेवन टू हंड्रेड आपका निकाला गया है। तब यहाँ पे आपका कितना बचेगा, ये, ये आपका बचेगा three eight double zero M L. यदि हम इसको लीटर के अंदर लिखना चाहें तो इसको कितने से 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो three eight double zero upon one thousand ये आपका लीटर के अंदर आ जाएगा। सो ये आपका कितना आ जाएगा 3.8 लीटर, ये 3.8 लीटर हो जाएगा। हैंस यहाँ पे आपका आंसर क्या आ जाएगा, देखिए hence left soup in a pot is 3.8 litre. ये आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, 3.8 लीटर लीटर्स और 3800 M L. I hope you understood the explanation. Thankyou.